हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के यह वीडियो आपका हिंदी व्याकरण से है। तो आज इस वीडियो में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे पहले वो समझ लेते हैं। तो पहला पॉइंट आपका रहेगा व्याकरण के द्वारा भाषा के कितने अंग होते हैं। दूसरा आपका रहेगा कि भाषा कैसे बनती है। तीसरा आपका रहेगा देवनागरी लिपि के बारे में। चार नंबर पॉइंट की बात करेंगे तो वर्ण, अक्षर, वर्ण के भेद। पांचवा पॉइंट आपका रहेगा कि स्वर किसे कहते हैं, व्यंजन किसे कहते हैं, स्वर के कितने भेद, व्यंजन के कितने भेद। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे अंतस्थ व्यंजन क्या होता है, उष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, द्विगुण व्यंजन। तो आज इस टॉपिक के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए पहले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला पॉइंट आपका है व्याकरण के द्वारा भाषा के तीन अंग होते हैं। व्याकरण के द्वारा भाषा के तीन अंग होते हैं। पहला आपका वर्ण विचार, दूसरा शब्द विचार, तीसरा वाक्य विचार। तो व्याकरण के द्वारा भाषा के कितने अंग? तीन अंग। कौन कौन? पहला आपका वर्ण विचार, दूसरा शब्द विचार, तीसरा वाक्य विचार। अब इन तीन पॉइंट्स के बारे में अच्छी तरह से समझते हैं कि वर्ण विचार क्या होता है, शब्द विचार क्या होता है, वाक्य विचार क्या होता है। तो पहला पॉइंट आपका वर्ण विचार। आपको मालूम है वर्ण को ही क्या कहते हैं? अक्षर, लेटर। तो वर्ण विचार के बारे में समझते हैं। इसमें वर्णों के उच्चारण और रूप परिवर्तन की बात होती है, यानी कि जो अक्षर होगा उसके उच्चारण की बात होती है। किसमें? वर्ण विचार में। तो वर्ण विचार क्या होता है? इसमें वर्णों के उच्चारण और रूप परिवर्तन की बात होती है। दूसरा आपका है शब्द विचार, यानी कि वर्ड। इसमें शब्दों की बनावट यानी कि स्ट्रक्चर, उनके भेद, रूप परिवर्तन की बात करते हैं। तो शब्द विचार में क्या होता है? इसमें शब्दों की बनावट, उनके भेद, रूप परिवर्तन की बात करते हैं। तीसरा आपका है वाक्य विचार। इसमें वाक्यों की रचना, उनके अंग भेद और रूपांतर आदि पर विचार करते हैं। तीसरा पॉइंट आपका क्या है? वाक्य विचार। इसमें वाक्यों की रचना, उनके अंग भेद और रूपांतर आदि पर विचार करते हैं। तो व्याकरण के द्वारा भाषा के कितने अंग? तीन अंग। पहला आपका वर्ण विचार, दूसरा शब्द विचार, तीसरा वाक्य विचार। वर्ण विचार में वर्णों के उच्चारण की बात करते हैं, शब्द विचार में शब्दों की बनावट की बात करते हैं, वाक्य विचार में वाक्यों की रचना, उनके अंग भेद और रूपांतर आदि पर विचार करते हैं। तो ये आप समझ गए बढ़िया से कि व्याकरण के द्वारा भाषा के कितने अंग? तीन अंग। नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि भाषा कैसे बनती है, लैंग्वेज आपका कैसे बनती है।
भाषा अक्षर से शब्द और शब्द से वाक्य होकर बनती है। भाषा कैसे बनती है? भाषा अक्षर से शब्द और शब्द से वाक्य होकर बनती है। आपको मालूम है लेटर से वर्ड बनता है, वर्ड से सेंटेंस बनता है, यानी कि अक्षर से शब्द और शब्द से वाक्य, और जब आपका वाक्य बन गया तो भाषा हो गया। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे तो वर्ण विचार की, कि वर्ण विचार यानी कि वर्ण किसे कहते हैं, पहले ये समझते हैं। वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड नहीं हो सके, यानी कि जिसका खंड या टुकड़ा नहीं हो उसे क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। नोट में आपका है कि व्यंजन वर्ण में हलंत लगा देने पर वह व्यंजन स्वर रहित हो जाता है। नोट को बढ़िया से समझिएगा। व्यंजन वर्ण में हलंत लगा देने पर वह व्यंजन स्वर रहित हो जाता है। तो वर्ण विचार आप समझ गए होंगे। वर्ण विचार यानी कि वर्ण किसे कहते हैं? तो वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड न हो सके। खंड का मतलब टुकड़ा। नोट आप समझ गए। व्यंजन वर्ण में हलंत लगा देने पर वह व्यंजन स्वर रहित हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो हिंदी भाषा में देवनागरी लिपि के बावन यानी कि 52 वर्णों का प्रयोग हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन आपका है, डबल मार्क कर दीजिएगा। हिंदी भाषा में देवनागरी लिपि, हम लोगों की कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि है, बिल्कुल मालूम है आपको। हिंदी भाषा में देवनागरी लिपि के कितने वर्णों का प्रयोग हुआ है? तो बावन वर्णों का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें कि वर्णमाला किसे कहते हैं? अल्फाबेट। वर्णों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। तो आप वर्ण विचार समझ गए कि वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका खंड ना हो सके। व्यंजन वर्ण में हलंत लगा देने पर वह व्यंजन स्वर रहित हो जाता है। और हिंदी भाषा में देवनागरी लिपि के कितने वर्णों का प्रयोग हुआ है? तो बावन वर्णों का, यानी कि फिफ्टी टू। तो व्याकरण के द्वारा भाषा के कितने अंग? तीन अंग, वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार। भाषा कैसे बनती है? भाषा अक्षर से शब्द और शब्द से वाक्य होकर बनती है। वर्ण विचार क्या है? वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका खंड ना हो सके। हिंदी भाषा में देवनागरी लिपि के कितने वर्णों का प्रयोग हुआ है? तो 52 वर्णों का प्रयोग हुआ है। वर्णों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? तो वर्णों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं।
अब बात करेंगे वर्ण के बारे में, यानी कि अक्षर के बारे में। तो वर्ण के दो भेद होते हैं, आपको बिल्कुल मालूम है, स्वर और व्यंजन, यानी कि वॉवेल और कॉन्सोनेंट। तो स्वर वर्ण क्या होता है समझते हैं। जो वर्ण यानी कि जो अक्षर बिना किसी की सहायता से उच्चारित होते हैं उन्हें स्वर्ण वर्ण कहते हैं। स्वर्ण वर्ण किसे कहते हैं? जो वर्ण बिना किसी की सहायता से उच्चारित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? स्वर वर्ण कहते हैं। हिंदी में स्वर कितने हैं? ग्यारह है। यदि कुल स्वर की बात होगी तो आपका आंसर तेरह होना चाहिए, लेकिन पूछेगा आपके एग्जाम में कि हिंदी में स्वर वर्णों की संख्या कितनी है तो आपका आंसर क्या होगा? ग्यारह। तो हिंदी में स्वर कितने हैं? ग्यारह। अ, आ, हरस्वई, दीर्घई, हरस्वऊ, दीर्घऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। और यदि कुल स्वर की बात होगी तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? तेरह। अब बात करते हैं व्यंजन वर्ण की। तो जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। आपके एग्जाम में पूछता है स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण में क्या अंतर है, या कभी-कभी आपका परिभाषा भी पूछ लेता है। तो देखिए व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी है? तैंतीस, यानी कि थर्टी थ्री। कौन कौन समझते हैं। देखिए सबसे पहले क वर्ग यानी कि क से लेकर के अंग तक, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, इसको बोलते हैं क्या? व्यंजन। कौन सा व्यंजन? स्पर्श व्यंजन। क वर्ग से लेकर के प वर्ग तक आपका 25, यानी ये कौन से व्यंजन? स्पर्श व्यंजन। एग्जाम में आपका पूछ लेता है कभी-कभी कि स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है, तो आपका आंसर होना चाहिए 25। यदि पूछेगा क से लेकर के तो म तक आपका आंसर होना चाहिए। तो स्पर्श व्यंजन आप समझ गए। नेक्स्ट बात करते हैं अंतस्थ, या जिसका एक और नाम है अर्धस्वर। तो अंतस्थ व्यंजन कौन-कौन होते हैं? तो अंतस्थ व्यंजन आपका चार होते हैं, य, र, ल, व। अंतस्थ व्यंजन कितने? चार। ऊष्म व्यंजन चार, तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत स, ह। संयुक्त व्यंजन चार, ठीक है, आपका हो जाएगा छ, त्र, ज्ञ, स्र। द्विगुण व्यंजन ड और ढ। अयोगवाह आपका अनुस्वार्ग और विसर्ग। तो देखिए वर्ण के कितने भेद? दो भेद। कौन कौन? स्वर और व्यंजन। स्वर जो वर्ण बिना किसी की सहायता से उच्चारित होते हैं। हिंदी में स्वर ग्यारह हैं, कुल स्वर की बात होगी तो तेरह। व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। इनकी संख्या कितनी है? तैंतीस।
क वर्ग से लेकर के प वर्ग तक आपका स्पर्श व्यंजन कितने? पच्चीस। अंतस्थ व्यंजन चार, य, र, ल, व। उष्म व्यंजन चार, तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत स, ह। संयुक्त व्यंजन कितने? चार। द्विगुण व्यंजन दो। अयोगवाह कितने होते हैं? तो दो आपका कौन कौन? अनुस्वार और विसर्ग। अब बात करेंगे व्यंजन की, यानी कि कॉन्सोनेंट की। जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो, उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। आप इसको बिल्कुल याद कर जाइएगा व्यंजन वर्ण को। जिन वर्णों का उच्चारण वर्ण that means letter अक्षर। जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो, उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। आपको बिल्कुल याद हो गया होगा कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो, उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। क से ह तक के तैतीस वर्ण व्यंजन है। क से ह तक के तैतीस वर्ण क्या है? व्यंजन। और कुल व्यंजन की बात होगी तो थर्टी सिक्स, यानी कि व्यंजन पूछेगा आपका तो तैतीस, कुल व्यंजन पूछेगा तो छत्तीस, यानी कि थर्टी सिक्स। अब बात करते हैं व्यंजन के भेद के बारे में। व्यंजन तो आप समझ गए कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो, तो व्यंजन के भेद की बात करें तो व्यंजन के तीन भेद कौन कौन? स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और उष्म व्यंजन। तो स्पर्श व्यंजन क्या होता है समझते हैं। जिन वर्णों के उच्चारण में मुख के विभिन्न अंगों का आपस में स्पर्श होता है, स्पर्श व्यंजन। देखिए स्पर्श कहने से ही मालूम चल रहा है कि टच। जिन वर्णों के उच्चारण में मुख के विभिन्न अंगों का आपस में स्पर्श होता है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। क से म तक के 25 वर्ण स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। स्पर्श व्यंजन क्या होता है? जिन वर्णों के उच्चारण में मुख के विभिन्न अंगों का आपस में स्पर्श होता है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। क से म तक के 25 वर्ण स्पर्श व्यंजन होते हैं। बहुत बार एग्जाम में आपका आ चुका है स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन कितने? 25, क से लेकर म तक। दूसरा बात करें अंतस्थ व्यंजन की। जिन वर्णों के बोलने में स्वर एवं व्यंजन वर्णों के अंत अर्थात बीच की स्थिति वाले वर्णों को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। अंतस्थ व्यंजन बढ़िया से समझिएगा। जिन वर्णों के बोलने में स्वर एवं व्यंजन वर्णों के अंत अर्थात बीच की स्थिति वाले वर्णों को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं, जैसे य, र, ल, व।
स्पर्श व्यंजन कितने? पच्चीस। अंतस्थ व्यंजन कितने? चार। कौन कौन? य, र, ल, व। तो जिन वर्णों के बोलने में स्वर एवं व्यंजन वर्णों के अंत अर्थात बीच की स्थिति वाले वर्णों को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। यानी कि स्वर एवं व्यंजन वर्णों के अंत, समझ गए होंगे आप अंतस्थ व्यंजन। नेक्स्ट आपका है उष्म व्यंजन। जिन वर्णों के बोलने में मुंह से गर्म वायु निकलती है उन्हें उष्म व्यंजन कहते हैं। उष्म व्यंजन, जिन वर्णों के बोलने में मुंह से गर्म वायु निकलती है उन्हें उष्म व्यंजन कहते हैं। जैसे तालव्य स, मूर्धन्य स, दंत स, ह। नेक्स्ट बात करें विशेष की, तो देखिए आपका इसको संयोगी छ बोलते हैं, त्र, ज्ञ, स्र। ये दो दो वर्ण, ये दो दो व्यंजनों के योग से बना है। कौन कौन? छ देखिए, क हलंत जोर, मूर्धन्य स हलंत जोर अ, त्र आपका है त हलंत जोर, र हलंत जोड़ अ, ज्ञ ज हलंत जोर, य हलंत जोर अ, स्र है तालव्य श हलंत जोर, र हलंत जोर अ। तो व्यंजन क्या होता है आप समझ गए। जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। क से ह तक के तैतीस वर्ण व्यंजन, कुल व्यंजन की बात होगी तो थर्टी सिक्स। स्पर्श व्यंजन यानी कि व्यंजन के आपका कितना भेद? तीन भेद, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन क्या होता है? जिन वर्णों के उच्चारण में मुख के विभिन्न अंगों का आपस में स्पर्श होता है। स्पर्श व्यंजन क्या होता है? जिन वर्णों के उच्चारण में मुख के विभिन्न अंगों का आपस में स्पर्श होता है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। क से म तक के पच्चीस वर्ण स्पर्श व्यंजन होते हैं। अंतस्थ व्यंजन क्या होता है? जिन वर्णों के बोलने में स्वर एवं व्यंजन वर्णों के अंत अर्थात बीच की स्थिति वाले वर्णों को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। कितने होते हैं? चार। कौन कौन? य, र, ल, व। उष्म व्यंजन, जिन वर्णों के बोलने में मुंह से गर्म वायु निकलती है उन्हें उष्म व्यंजन कहते हैं। उष्म व्यंजन की संख्या कितनी होती है? तो चार होती है। कौन कौन? तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत स, ह। और देखिए कुछ जो होते हैं व्यंजन वो दो दो व्यंजनों के योग से बना है, जैसे कि आपका छ, त्र, ज्ञ, स्र। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्या क्या जाने, व्याकरण के द्वारा भाषा के कितने अंग, भाषा कैसे बनती है, देवनागरी लिपि के बारे में, वर्ण, वर्ण के भेद के बारे में, स्वर व्यंजन के बारे में, अंतस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, द्विगुण व्यंजन के बारे में। तो इन पॉइंट्स को आप एग्जाम देने से पहले एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा अच्छी तरह से।